JANMAT KI PUKAR में आपका स्वागत है। द्वारका जिला पुलिस के स्पेशल स्टाफ की टीम ने लोगों को ठगने वाला कुख्यात मेवाती गिरोह का शातिर बदमाश गिरफ्तार किया।
Delhi ही नहीं, देश के कई राज्यों और शहरों में घूम घूम कर लोगों को ठगी का शिकार बनाने वाले मेवाती गिरोह के एक सदस्य को गिरफ्तार किया गया है। द्वारका जिला पुलिस के स्पेशल स्टाफ की टीम ने एक आरोपी को पकड़ा है। पकड़े गए बदमाश की पहचान हरियाणा के नूंह जिले के रहने वाले समीन के रूप में हुई है। उसके कब्जे से पुलिस ने देसी पिस्तल, दो कारतूस, एक चोरी की मोटरसाइकिल और 15 एटीएम कार्ड बरामद किए हैं। उसकी गिरफ्तारी से पुलिस ने गैंग द्वारा द्वारका जिले के नजफगढ़, मोहन गार्डन, बिंदापुर, उत्तम नगर थाना इलाके में अंजाम दिए गए 20 मामलों को पुलिस ने सुलझा लिया है और उस पर पहले से भी तीन मामले चल रहे हैं। इस बारे में जानकारी देते हुए डीसीपी एम हर्षवर्धन ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी मेवाती ठग गिरोह का सक्रिय सदस्य है। यह गिरोह सीधे साधे लोगों को बेवकूफ बनाकर एटीएम में रुपए निकालने आने वालों को मदद का झांसा देकर उनके एटीएम बदल ठगी की वारदातों को अंजाम देते हैं। एक साथ कई वारदात को अंजाम देकर फिर रातों रात वापस मेवात फरार हो जाते हैं। नजफगढ़, उत्तम नगर, मोहन गार्डन, बिंदापुर आदि थाना इलाकों में लगातार कई वारदात को लेकर इन आरोपियों की धरपकड़ के लिए स्पेशल स्टाफ की टीम को लगाया गया था, जिसमें एसीपी ऑपरेशन राम अवतार की देखरेख में inspector Naveen Kumar, sub inspector Jaiveer Singh, सहायक sub inspector Umesh Kumar, Kartar Singh, Satpal, head constable Ajay और राजकुमार की टीम ने वारदात वाली जगह पर सीसीटीवी फुटेज की जांच की, साथ ही सूचना तंत्रों को जानकारियां जुटाई। पुलिस की जांच में पता चला कि वारदातों को मेवाती गिरोह अंजाम दे रहा है। टीम ने गिरोह को ट्रैक करना शुरू किया। सूचना के आधार पर द्वारका सेक्टर 17 इलाके में उस समय दबोच लिया जब वह कोई वारदात को अंजाम देने पहुंचा था। उससे मिली मोटरसाइकिल रोहिणी जिला के के एन काटजू मार्ग थाना इलाके से चुराई गई थी। तलाशी में इसके पास से जो 15 एटीएम कार्ड बरामद किए गए, जो अलग-अलग बैंकों के निकले। इसके साथ-साथ कंट्री मेड पिस्तौल, दो जिंदा कारतूस भी इसे मिला है। पूछताछ में पकड़े गए आरोपी ने पुलिस को बताया कि वह इसी साल जनवरी महीने में तिहाड़ जेल से छूटकर बाहर आया था। वह Delhi के अलावा गुजरात, मुंबई और पुणे में अपने साथियों के साथ मिलकर इस तरह की वारदात को अंजाम दे चुका है। आरोपी के खिलाफ द्वारका नॉर्थ थाने में आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।